जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैनियों। जैसा कि आप सबने देखा होगा और मैं कई वीडियो में बोल चुका हूं, जैसे कि पोस्ट ऑफ वैकेंसी जितनी रहती है उतनी हर बार भर्ती नहीं होती है। इस बार भी ऐसा ही कुछ हुआ। आप सभी को पता है कि जो पोस्ट ऑफ वैकेंसी है वो पचास हजार प्लस है। अभी मैं आपको आगे पूरे के पूरे आंकड़े दिखाऊंगा। जबकि अभी प्रेजेंट टाइम में जो भर्ती हुई है, यानी जिनका रिजल्ट हुआ है, जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, वो वह छियालीस हजार पांच सौ चौपन पद। तो लगभग अभी भी चार हजार बच्चों के सिलेक्शन बाकी है। तो क्या इनके लिए फिर से एक मेरिट लिस्ट आएगी या इस पदों को अगली भर्ती में जोड़ा जाएगा, या जो विथ हेल्ड वाले हैं उनकी सिलेक्शन पक्का है? अब मैं आपको एक चीज बता दूं, जो विथ हेल्ड में तेरह सौ बच्चे हैं ना, उनको जोड़कर ये आंकड़े लिखे हुए हैं छियालीस हजार पांच सौ चौपन, उनको जोड़कर, उनके बिना तो पैंतालीस हजार ही है। ये छियालीस हजार पांच सौ चौपन विथ हेल्ड को जोड़कर है। इनके अलावा भी अभी भी चार हजार पोस्ट ऑफ वैकेंसी खाली है। आपने देखा होगा एक बार इसके लिए धरना प्रदर्शन भी हुआ था पिछली बार ssc gd की भर्ती में कि ये जो पोस्ट ऑफ वैकेंसी खाली रखी गई इनको फिल क्यों नहीं किया गया। वही बात इस बार फिर हुई है। तो क्या चार हजार पदों पर फिर मेरिट लिस्ट आएगी या इन पदों को अगली भर्ती में जोड़ा जाएगा? नोटिफिकेशन के हिसाब से क्या है और वास्तविक क्या। साथ ही एक चीज और बता दूं लाड दो कि ssc gd के सोल्ड पेपर आने वाले हैं। मेरे ssc gd 2023 की एक बुक आने वाली है। साथ ही ssc gd का संपूर्ण सिलेबस, ssc gd सामान्य ज्ञान, ssc gd math, ssc gd reasoning और ssc gd Hindi, इसका कॉम्बो आने वाला है। तो अब जो भी बच्चे रह गए हैं वो खरीद लीजिए और उससे तैयारी करिए, क्योंकि अक्टूबर नवंबर में ये वैकेंसी है। मैं आपको जैसे ही लॉन्च होगी आपको बताऊंगा। और सोल्ड पेपर में ssc gd 2023 में आए हुए सारे के सारे पेपर हैं, ठीक है, और उनका हस्तलिखित सॉल्यूशन, यानी सारे के सारे जो सॉल्यूशन है मैंने खुद ने लिखे हैं, तो आप अच्छे से उनसे तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए जी, अब मैं आपको बताता हूं, केवल छियालीस हजार पांच सौ चौपन बच्चों का ही सिलेक्शन हुआ है। चार हजार बच्चे सिलेक्ट और होंगे या नहीं होंगे। देखिए, अगर हम बात करें लड़कों की यानी पुरुष की, तो चालीस हजार दो सौ उनतीस बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। महिलाओं की बात करें तो चार हजार नौ सौ अट्ठासी का हुआ है। और अगर विथ हेल्ड वाली जिनका रिजल्ट रुका उनका हुआ तेरह सौ सैंतीस। पहले तो विथ हेल्ड वाला एक कंफ्यूजन है, ये दूर कर देता हूं कि इनका सिलेक्शन पक्का है, ठीक है। इनके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको डॉक्यूमेंट्स अपने वापस वेरीफाई करने होंगे, फिंगरप्रिंट्स वापस चेक कराने होंगे, बाद में आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है जो भी बच्चे विथ हेल्ड में है। साथ ही जो बच्चे नई तैयारी करें, ध्यान रखिए का शुरू कर दिया एप्लीकेशन पर, Commando Academy का एप्लीकेशन जिसने डाउनलोड नहीं किया जल्दी से कर लीजिए, ठीक है।
टोटल पोस्ट कितनी थी लाड लो? पचास हजार एक सौ सत्यासी। सिलेक्शन कितने में है? छियालीस हजार पांच सौ चौपन। तो बची हुई जो पोस्टें रह गई है इन पे सिलेक्शन क्यों नहीं हुए, पहली बात तो ये। अब मैं आपको बताता हूं, आप समझिएगा थोड़ा सा आराम से कि इन पे सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, इन पोस्ट का क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं, पहले तो जो भी ये पोस्ट ये खाली रही है ये अगली वैकेंसी में जुड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट जो वैकेंसी आपकी आ रही है इसमें जुड़ेगी। और ये भी जो भी खाली रही है वो रही क्यों है, जब आप बोल रहे हो कि जैसे आपका कोई पॉइंट फाइव से रह गया, कोई कैसे रह गया, तो ये जो खाली रही है ना, ये रही है लाड दो आरक्षित वर्ग की। जो आरक्षण के कारण जो बच्चे, जैसे मान के चलिए कि यूपी में, या मान के चलिए जैसे बिहार है, बिहार में मान लीजिए नक्सल एरिया के लिए एसटी कैटेगरी के लिए 40 पोस्ट थी, और जबकि वहां पे मिनिमम पासिंग के लिए भी कम से कम आपको 30% अंक या 20% अंक लाने होते ही हैं। अब मान के लीजिए यहां पर जो 40 बच्चे पूरे फार्म ही नहीं फिल किए, या 40 बच्चे की एसएससी बिहार नक्सल एरिया से एसटी कैटेगरी के मान लीजिए लड़कियों की 40 पोस्ट थी, जबकि लड़कियों ने फार्म ही 20 ने भरे हैं, 20 में से मान लीजिए चलिए पेपर 15 नहीं दिया, और इन 15 का ही सिलेक्शन मान लिया, मेडिकल मैनफिट के बाद में इनमें से मान लो 5 का सिलेक्शन हुआ, तो सीटें कितनी रह गई? 35। तो ये जो 35 सीटें ना, ये खाली रहती है, ये किसी और को नहीं दी जाती है। सेम आप हर जगह से लगा सकते हैं, जैसे मान के चलिए किसी भी राज्य से मान लीजिए बॉर्डर एरिया की मान के चलिए हम बात करते हैं आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश से हर बार सीटें खाली रहती है, तमिलनाडु से हर बार खाली रहती है, ठीक है, कर्नाटक से हर बार रहती है, केरल से हर बार रहती है। मान के चलिए कि केरल में एससी कैटेगरी की 400 पोस्ट थी लड़कियों के लिए या लड़कों के लिए, जबकि एससी कैटेगरी के लड़कों ने पेपर देने वाली संख्या मान के चलिए 400 थी, उनमें से जो पास हुए वो 200, मतलब मिनिमम नंबरों पे जो कम से कम के भाई 20% नंबर तो लाने पड़ेंगे, वो 20 नंबर भी नहीं ला पाए, वो 200, उनमें से मेडिकल के बाद में 100, तो खाली कितनी रह गई? 300। हाँ, इसमें जो एक्स सर्विसमैन की सीटें रहती है, ईडब्ल्यूएस सॉरी ये जो पोस्ट रहते हैं ना, वहां दे देते हैं, तो वो खाली नहीं रही। ये जो सीटें रही है ये आरक्षण वर्ग वाली सीटें खाली रही है और इन सीटों को अगली भर्ती में जोड़ा जाएगा। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर 4000 पदों पर अब भर्ती अलग से होगी, अलग से नहीं होगी। हर बार ऐसा होता है, पिछली बार 25,000 पोस्ट की वैकेंसी थी तब भी 23,000 बच्चे लिए गए थे, 2,000 बच्चों की खाली रह जाती है और हर बार रहती है। जैसे मैं बता देता हूँ आपको, कर्नाटक से रहती है, केरल से रहती है, तमिलनाडु से रहती है, बंगाल में कई जगह से रह जाती है, बिहार में कई नक्सल एरियो से रह जाती है और कई राज्य में बॉर्डर एरियो से रह जाती है, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, इन जगह से हर बार सीटें खाली रह जाती है। वहां पर S C S T category की सीटें खाली रह जाती है, नक्सल एरिया की खाली रह जाती है, बॉर्डर एरिया की खाली रह जाती है, यहाँ तक कि ओबीसी की भी खाली रह जाती है। अगर आप रिजल्ट को ध्यान से देखोगे तो इन राज्यों की सीटें देखना और वहां पर सेलेक्टेड बच्चों के जो संख्या उसको देखना काफी डिफरेंस मिलेगा। तो ये उन बच्चों की संख्या है जो कि खाली रह गई। समझ गए लाडलो? तो इन पर अलग से भर्ती नहीं होगी, नई भर्ती होगी। और नई भर्ती कब तक आएगी इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आपको ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा, अक्टूबर नवंबर में, ठीक है, अक्टूबर नवंबर में नई भर्ती आ जाएगी लाड। जय हिंद, जय भारत।